वो हिट अर्मी के सामने बंगला टाइकर एक तरफ साकिट नहीं है तो दूसरे तरफ कोई लिवी नहीं है तो फिर किसका पगड़ा आई भारी चलिए इसको पर करते हैं चर्च वालकब की सफर से किकेट वानी का सपर सुरू हुआ था और आप लोगोंने इतना प्यार दे लाइट इस कि toys यागे लेगए और वाकिस कर चुका १ार और मैं तो फेस्कू केज कि किर्कट वानी का है वो पूच दिन लिए ब्लॉग का हो चुका है तो अप मेरे ऊब्सकूर लोग करते रहिए आप यूटूब पे आके मेरी चैनल को सस्क्राइब कीजिए लोटिकेशन के घंटी को भी दवा दीजिए इस्ट्रग्राम पे भी आप मेरे को फोडो कर सकते हैं तो फिर नीचे सारे लिक दिया हुआ है तो फिर आप खटापट उस काम को कर लीजिए उसके उपर हम आज चर्चा करेंगे तो फिर एक बड़ा जटका लग चुका है वांगदाद इस क्रिकेट टीम को क्योंकि एसा लग रहा था कि यह जो टीम है यह लड़ाई कर सकता है क्योंकि पिछली बार जबी निदाश्ट्रफी हुआ था वहां पे एक रुमांचक का मुकाब यह जब भी बड़ो सी टीम भीड़ता है तो फिर आपको वह ज़स्पाद सब कुछ देफनी के लिए मिलता है लेकिन यह जो कुछ दिन का सफ़र है यह थोड़ा सा कहानी को पलर पलर चुका है क्योंकि साकिपूल हसन जो कि नंबर वन अलाउनर हम मानते हैं चाइटेश पर ऑटेश क्रकेट के अधियास को लिए बड़ा शत्तका लege यह दना जितियास नथे इतियास को यह नहीं बता है उस बजह दको साल का प्यान लगा उसके बाद आप देखें तमिक एकबाल जो की इनके टीम का हिस्सा नहीं है मैं मानता हूं कि एक धुमादार ओपनर है लेकिन उनका नाम नहीं है तो ये टीम थोड़ा सा साधारन लग रहा है लेकिन क्रिकेट है कभी भी बाजी पलड़ सकता है क्या इंडिया को चुनोती देए पाएगा ये एक बड़ा सवाल रहेगा अब जिब बैंगलादेश टीम के उपर नजर डालते हैं तो फिर 4-5 ऐसे खिलाड़ी है वो अच्छा करेंगे तो फिर टीम लड़ाई कर सकता है इंडिया को चुनोती दे सकता है वो खिलाड़ी कौन-कौन साहे देगे अभी मन्नू मितुम जो कि अच्छे बल्लेबाजी करते है सुम्भिय सरका लेप्टांट बल्लेबाज वो भी अच्छा करेंगे तो टीम अच्छा करेगा मुस्तवीजु रहीम है जिस टीम का गीट का हटी है बीच पर आते हैं और रन बनाते हैं ये जबी अच्छा करेंगे तो फिर बंगलादेश टीम भी अच्छा कर सकता है मुस्तवीजु रहीम है जो कि लेप्टांटेज गिंबाज है इंसे तोड़ी सी बच कर रहना पड़ेगा ये जबी 4-5 खिलाड़ी अच्छा करके तो फिर थोड़ा सा इंडियन टीम को मुस्किल होएगा लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है क्योंकि सामने वाले टीम आप भात्या टीम को पर नजर लाते हैं ये पकड़ावारी है और भात्या टीम को खिलाड़ी है ये फूर फॉर्ट पर चल रहे हैं तो पर हम भात्या टीम को बात करते हैं रोई सर्मा की आगवाई पर ये टीम में पहला टीम टीम टीली पर खेलेगा तो फेर रोई सर्मा की कप्तान सिप की आंकड़े आप जो भी उठा कर देखते हैं इसे को आजकाल रोई सर्मा जिस चीज को हाथ लगाते हो चीज सोना बन जाता है और मेरे को बहुत अच्छा लगता है कि रोई सर्मा जितने भी आच्छा करते हैं उतना दिल को सकुन मिलता है तो पर रोई सर्मा अलता बेस्ट है लेकिन कप्तान सिप की बाग करें ये भी के टॉप क्लास कपतान है महिंदर सिंग फोनी का जैसा सोच रखते हैं और अंतिम समय तक गेंद को लेके जाते हैं तो पर आज एक बड़ा चुनती रहेगा विराड को इली टीम पे नहीं है तो पर रोई सर्मा क्या टीम बनाएंगे क्या हो सकती है प्रेंग इलेवें इसको और एक बड़ा सवाल रहेगे क्योंकि जिवम डूबे इस टीम पे है संजू स्यामसंड टीम पे है किसको मिलेगा मोगा हम थोड़ा सा टीम बनाने की कोशिस करते हैं सबसे पहले रोई सर्मा कप्तान उनके साथ सिकार धबन कपर धाबान ना दो उपनर और इनका चनला छो जो आप That N. अगर ना भी जो से शर्यकञ धर करा है यता यजिवम रागा का वा रहे हुए एज वर лай और नमबर पर अधनि होँए यज जो रहनला चाहेगा है और आु पहीज़ा पहर मोगा हमद्गा हेदा परलिए नमबर है यह जो सीरीज है यह रिसाफ पंद के लिए बड़ा जरूरी सीरीज है तो पर रिसाफ पंद मेरे पांचुए नमबर खिलाड़ी छटे नमबर पर कुणनाल पांडिया क्योंकि कुणनाल पांडिया थोड़ा सा जनबाजी करते हैं और बल्ली बाजी एक हार्ड हीटर है वहां पर उनका नाम चैन हुआ था आई पेल पर पर साथवे नमबर पर सिपरम रूपे आथवे नमबर पर में रखना जाओंगा वासिंग्टन सुन्दर क्योंकि इतना कुछ खराब नहीं किये थे जितने भी मुकाबिला खेले हैं की टूंटी पर खास तोर पर वहां पर कमाल की गिन बाजी किये है बहुत क्वे पर तोड़ा सा सिकंजा कसे हैं और उकट भी निकाले हैं आटवे नमबर में वासिंग इडर सुन्दर तो रका तो फिर तीन गिन बाज जै दिन गिन बाज पर मैं दो-तेश गिन बाज के साथ जाओगा वह गिन बास होन हो सकते हैं अंदर बाहर करते हैं इंडिया की कर्णिसान हो तो फिर यह खिलाडी निकाल सकता है तो पर दिपाक चाहर उसके बाद आप देगे यूजी चाहर की पे लिक स्पिन फिरो सा कुट लाइकी मैदान तो फिर यह थोड़ा सा कारकर साबिद रहेगा यूजी चाहर के लिए बड़ बहां निकालते निकालके लिए के जाते हैं इंदफो तो फिर है मेरा प्लेंग के लेवन खालील हमत तक लेकिन रोई समचों का क्या सोच होता है क्या सुझा सम्संग का मोपा मिलेगा यह एक देखने ऊग वागत बनेगे इसे संजू समसंग मेरा भी पसंदी त्या आपड़ेगा क्रिकेट वानी ये हाइलाइट प्लेयर कोन हो सकता है, धेली है, लेकिन इनने ये रो हेटे सर्मा का दिन चल रहा है, ये पर आइंडिया पगड़ावारी है और एक सुन्य से पाज़ेगा राज़वोट तब तक के लिए आप कीजिए लाइक से आर फॉलो और मेरी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत बूलिए आप मेरा लूब ऊठा सकते हैं एक मिनिट का सभाई है लेकिन बहुत कुछ वाँ पे जिखने के लिए मिलता है तो फिर तब तक के लिए आप मेरे वो दीजिये जाद जात यंता वहां सकते हैं